नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support के एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, स्मार्ट वर्क किस तरह से किया जाता है आज आपको इस वीडियो के जरिए दोस्तों पता चलने वाला है। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों, अगर किसी का घर बनता है तो सबसे पहले आप देखते होंगे ये जो खिड़की है, खिड़की के ऊपर में दोस्तों छज्जा निकाला जाता है, लेकिन देखेंगे कि इस घर के खिड़की में कोई भी छज्जा नहीं दिया गया है। पहली चीज हो गई। दूसरा चीज दोस्तों, आप देखते होंगे कि जब घर बनता है तो घर के जो छत लेवल पर होता है दोस्तों, वहां पे दोस्तों यहाँ पे देखेंगे कि आप स्प्रिंग निकाला जाता है, ठीक है, छह इंच का स्प्रिंग बाहर की तरफ निकाला जाता है, वो भी यहाँ पे नहीं निकाला गया है। तीसरा चीज आप देखते हैं दोस्तों कि ये विंडो सनसेट के बावजूद भी आप देखते होंगे दोस्तों कि ये जो छज्जा बनाया गया है बाहर की तरफ निकाल करके, तो ये छज्जा दोस्तों बनाया जाता है। लेकिन आप देखेंगे कि ये छज्जा मात्र दोस्तों बस थोड़ा सा ही दूर में बनाया गया है, जहां तक इनको अपने घर के लिए बालकनी की आवश्यकता है। पूरे घर में दोस्तों इस छज्जा को कंटिन्यू नहीं किया गया है। तो एक चीज यहाँ पे विंडो सनसेट, दूसरा चीज घर के लिए जो अलग से छज्जा निकालते थे फ्लोर लेवल पे, वो नहीं निकाला गया है। तीसरा चीज दोस्तों, जो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे छत के लेवल पे दोस्तों जब घर पहुंचता था तो वहां पे एक हम स्प्रिंग लगाते थे, वो भी दोस्तों इसमें नहीं लगाया गया है। तो अब यहाँ पे स्मार्ट वर्क क्या किया गया है आप देखेंगे दोस्तों, नीचे से पहले समझने की कोशिश कीजिए। ये जो बीम है, ठीक है, ये जो ग्राउंड बीम है, ग्राउंड बीम से लेकर के दोस्तों ऊपर जब छत तक देखेंगे तो छत से थोड़ा सा नीचे देखेंगे दोस्तों, क्योंकि ये जो बीम है और वो ऊपर छत वाला बीम है, दोनों बीम के बीच दोस्तों थंब रूल ये कहता है कि हम क्या कर सकते हैं कि 12 फीट से ज्यादा दोस्तों डिस्टेंस नहीं रख सकते हैं एक बीम से दूसरे बीम के बीच में। तो उसको भी कट करने के लिए दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो छज्जा प्रोवाइड किया गया है, तो ये पहला चीज दोस्तों, ये जो छज्जा है इस खिड़की के लिए भी काम कर रहा है दोस्तों, ऊपर से जो पानी आएगा इस खिड़की में नहीं आने देगा, विंडो सनसेट का काम कर रहा है। दूसरा चीज है दोस्तों, जो हम स्प्रिंग निकालते थे उसका काम भी इसी छज्जे से हो जा रहा है। जो हम घर के लिए अलग से छज्जा निकालते थे उसके लिए भी दोस्तों ये छज्जा जो है वो काम में आ जा रहा है। तो आप देख सकते हैं मात्र एक छज्जा लगा करके दोस्तों तीन तीन चीज का फायदा इसमें लिया जा रहा है। साथ ही साथ जो थंब रूल कहता है दोस्तों कि हम एक बीम से दूसरे बीम के दूरी में दोस्तों 12 फीट से ज्यादा का फर्क नहीं रख सकते हैं, उसको भी कट करने के लिए ये बीम दोस्तों, ये छज्जा जो है वो बहुत ही हेल्पफुल साबित हो रहा है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों कि अगर थोड़ा सा आप एक्टिव रहते हैं, साथ ही साथ अपने प्रोजेक्ट को लेकर के दोस्तों तरह तरह के आप प्लानिंग्स करते रहते हैं, थिंकिंग करते हैं, तो ये चीज़ें सामने निकल के आती है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों, ये तरीका कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा, और आप इससे कितना सहमत हैं, आपको ये प्लानिंग जो है वो कितना सही लगा हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। तो फिर मिलते हैं, इजाज़त दीजिए, नमस्कार दोस्तों, धन्यवाद।